लेकिन भारतीय जनता पार्टी के अलावा देश की जो भी राजनीतिक पार्टियाँ हैं, जो इंडिया गठबंधन के नाम से जानी जाती है, उनको अपने हिसाब देना चाहिए। माता पिता की सरकार लगभग पंद्रह साल माता पिता की सरकार रही, आज चचा की सरकार चल रही है, अट्ठारह साल से इनकी सरकार रही। इन लोगों को हिसाब बिहार की जनता खोज रही है कि आपने क्या किया। अगर बिहार तरक्की के रास्ते पर गया तो धन्यवाद तो जनता बिहार के नरेंद्र मोदी जी को दे रही है। रोटी है, कपड़ा है, मकान है, आवास है, शिक्षा है, सुरक्षा है, जो सम्मान है, जो आज भारत सरकार के जितने उपक्रम चलाए जा रहे हैं उसको तो आप बिहार सरकार दे नहीं पा रही है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Live और मैं हूं हमजा अब्बास। देखिए, 2024 ही चुनावी साल है। चुनाव को लेकर के जो सियासी हलचलें हैं वो काफ़ी तेज़ हो गई है। बयानबाजियों का सिलसिला जो है वो लगभग लगभग अपनी स्पीड से चल रहा है और ज़बानी तीर जो है वो एक दूसरे के ऊपर जो है दागे जा रहे हैं, चाहे अपोजिशन हो या सरकार हो, दोनों एक दूसरे के ऊपर हमलावर है। चुनाव को लेकर के जो हर सियासी पार्टियां हैं, चाहे मुल्क की हों या बिहार की हों, उन्होंने अपने जो मुहिम है चुनाव को लेकर के उसका आगाज़ कर दिया है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बिहार आने वाले हैं। खबरों की माने तो तेरह तारीख को बेतिया में उनकी सभा होगी, जिसको लेकर के गठबंधन जो है वो उनके ऊपर हमलावर है। गठबंधन ये कह रहा है कि अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बिहार आते हैं तो इस बार जनता उनसे उनके कामों का हिसाब ले लेगी। दस साल से जो आप वादे कर रहे हैं, कितने हद तक आपने उसको पूरा किया है, बिहार की जनता उनको बता देगी। इसी मामले पर हमारे साथ बात करने के लिए बीजेपी के मुख्य प्रवक्ता जनक चमार हैं। सर, कैसे देखते हैं इसको? सर,
सबसे पहले आपके चैनल के माध्यम से बिहार प्रदेश के सभी जनमानस को कोटि कोटि धन्यवाद और बधाई मैं देता हूं। जैसा आपने कहा कि देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का आगमन है, इसके लिए बिहार के यशस्वी प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय सम्राट चौधरी जी अधिकृत घोषणा करना है, करेंगे कि कब देश के प्रधानमंत्री जी आना है। और मुझे लगता है कि उनके आने की जब सुगबुगाहट बिहार की जनता को लगती है तो बिहार की जनता अंगड़ाई लेने के लिए तैयार है, बिहार की जनता बिहार की सरकार को बदलने के लिए तैयार है। और एक नज़र से बिहार के जनता देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को अपनी आंखों पे बिठा करके बिहार राज्य में अपनी सरकार बनाना चाहती है।
सर, गठबंधन ये कह रही है कि नरेंद्र मोदी ने जो भी वादे किए थे, चाहे वो मुल्क की आवाम हो या बिहार की आवाम से हो, कोई वादा पूरा नहीं किया है और आ नरेंद्र मोदी जब बिहार आएंगे तो बिहार की आवाम उनसे हिसाब ले लेगी।
बिहार की जनता को मालूम है कि भारतीय जनता पार्टी का जो एजेंडा है उस एजेंडे से अलग हटके कोई पार्टी काम नहीं करती है। बिहार के साथ साथ देश की जनता को मालूम है कि संविधान में किस तरह से पैंतीस से धारा तीन सौ सत्तर को नस्तनाबूद भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया, अमित भाई शाह जी ने किया, नरेंद्र मोदी जी ने किया, तो बिहार की जनता ही नहीं देश की जनता उस पर मुहर लगाई है। भारतीय जनता पार्टी जो कहती है वो करती है।
लेकिन भारतीय जनता पार्टी के अलावा देश की जो भी राजनीतिक पार्टियाँ हैं, जो इंडिया गठबंधन के नाम से जानी जाती है, उनको अपने हिसाब देना चाहिए। माता पिता की सरकार लगभग पंद्रह साल माता पिता की सरकार रही, आज चचा की सरकार चल रही है, अट्ठारह साल से इनकी सरकार रही। इन लोगों को हिसाब बिहार की जनता खोज रही है कि आपने क्या किया। अगर बिहार तरक्की के रास्ते पर गया तो धन्यवाद तो जनता बिहार के नरेंद्र मोदी जी को दे रही है। रोटी है, कपड़ा है, मकान है, आवास है, शिक्षा है, सुरक्षा है, जो सम्मान है, जो आज भारत सरकार के जितने उपक्रम चलाए जा रहे हैं उसको तो आप बिहार सरकार दे नहीं पा रही है, उल्टे उसको रोकने का प्रयास कर रही है।
सर, ईडी सीबीआई को लेकर के गठबंधन जो है वो सरकार के ऊपर बार बार हमलावर कर रही है। देखा गया है कि बंगाल में ईडी के टीम के ऊपर हमला हुआ है, जिसको लेकर के गठबंधन ये कह रही है कि जो आवाम थी उनके सब्र का बाँध जो है वो टूट गया और जो सरकार है जो एजेंसियों का गलत इस्तेमाल करके आवाम के ऊपर या अपोजिशन लीडरों के ऊपर जो दबाव डालती थी, जनता ने उसका जवाब दिया है।
मुझे लगता है कि चोर के दाढ़ी में तिनका, जो ईडी हो, सीबीआई हो, जिन लोगों ने बिहार की जनता को संपदा को लूटने का काम किया, अप्रोक्ष रूप से लोकतांत्रिक तरीके से जनता ने चुन करके भेज दी अपने विकास के लिए, बिहार राज्य को डेवलपमेंट करने के लिए, लेकिन जैसे जैसे इनके हाथों में सत्ता की कुर्सी मिलती है, ये अपने परिवार के लिए, अपने घर के लिए ये लोग दोहन करना शुरू करता है। तो ये तो जाँच होना स्वाभाविक है और मुझे लगता है कि ईडी सीबीआई अगर जाँच करती है, आप दूध के धोए हुए हैं तो जाँच से आप डरते क्यों हैं? सामना करना चाहिए। आज भारतीय जनता पार्टी की सरकार हो, ये लालू प्रसाद यादव जी के परिवार के लोग क्यों नहीं बताते हैं? उनके ऊपर जितनी एफआईआर हुआ, जितने जांच हुआ, ये तो भारतीय जनता पार्टी की चौदह के पहले की कांग्रेस आदरणीय मनमोहन सिंह के सरकार में उनके ऊपर एफआईआर हुआ है। उस एफआईआर पे आप क्यों नहीं बोलते हैं? महागठबंधन के लोगों को, बड़े भाई, छोटे भाई, चाचा जी को इस पर जवाब देना चाहिए कि ये एफआईआर इधर का नहीं है, महागठबंधन के नेताओं के द्वारा, महागठबंधन के नेताओं के ऊपर एफआईआर हुआ है, इसमें भारतीय जनता पार्टी का कोई लेना देना नहीं है।
सर, जेडीयू के सांसद हैं कौशलेंद्र, जिन्होंने राम जन्मभूमि के उद्घाटन को लेकर के कहा है कि कोई बेटा के शादी का न्योता दे रहा है जो बुला, ये लोग जो है बुला रहे हैं, राम के ठेकेदार नहीं हैं बीजेपी वाले।
देखिए, इन लोगों के चाल चरित्र में जनता अब आने वाली नहीं है। कभी हिंदू धर्म को ये लोग गाली देता है, कभी सनातन को गाली देता है, कभी संत ऋषियों को गाली देता है, कभी संविधान पे उंगली उठाता है, कभी अपने नेता को ये लोग कटघरे में खड़ा करता है। मैं तो ये स्पष्ट जानना चाहता हूँ कि अपने नेताओं के ऊपर इनके अंकुश लगता क्यों नहीं है? बिहार के मुख्यमंत्री जी, आप अपने नेताओं के ऊपर, अपने सांसदों के ऊपर, अपने मंत्रियों के ऊपर, जो बिहार के त्रिकोण जनता को सम्मान और स्वाभिमान को इन लोगों ने तार तार करते हैं, तो इन लोगों के ऊपर आपको लोकतांत्रिक तरीके से कार्रवाई करनी चाहिए। अगर नहीं आप कार्रवाई करने में सक्षम हैं तो स्वयं आप अस्वस्थ चल रहे हैं। तो बिहार की जनता आपको मौका दिया था, अस्वस्थ जब आए अपने शरीर को, अपने खुद को चिंता करनी चाहिए और बिहार के मुख्यमंत्री से आपको हट जाना चाहिए।
सर, गठबंधन एक ये भी बयान दे रही है कि बीजेपी के लोग जो है वो मुख्यमंत्री को लेकर के अफवाह फैला रहे हैं कि वो संयोजक बनेंगे, कि प्रधानमंत्री का चेहरा बनेंगे, जबकि जेडीयू बार बार ये बयान दे रही है कि नीतीश कुमार को किसी भी पद की ज़रूरत नहीं है, वो बगैर पद के भी काफ़ी काम के लायक।
बिल्कुल उनके ही नेता, उनके ही घर के खानों से जब इस तरह की बातें आ रही है तो ये पद के ललोपित कौन है, ये खुद बिहार की जनता देख रही है। उस कुर्सी के लिए ये लोग कोई भी काम करने के लिए तैयार है, लेकिन अब जनता अंतिम घड़ी है, जनता अब इनको अपने आप कुर्सी से हटते नहीं है, तो आने वाले दिनों में वो 24 का चुनाव हो, 25 का चुनाव हो, इनकी जमानत जब्त हो जाएगी।
ये थे हमारे साथ बीजेपी के मुख्य प्रवक्ता जनक चमार, जिन्होंने साफ साफ कहा है कि आवाम जो है वो जान गई है कि इंडिया गठबंधन के लोग हों चाहे बिहार मौजूदा गठबंधन के लोग हों, वो कैसे हैं, वो सिर्फ वादे करते हैं, किसी वादे पे अमल नहीं करते हैं। और रही बात मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की, तो नीतीश कुमार के जो नेता है वो खुद उनके खिलाफ अफवाहें को हवा दे रहे हैं। बीजेपी इसमें किसी तरह का हवा देने का काम नहीं कर रही है। ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए Bharat Live. शुक्रिया।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।